Welcome back to my channel snehamomlifestyle. So friends, आज मैं आपके साथ share कर रही हूँ मेरी 20 वीक की anomaly ultrasound report, जिसे 2D, 4D, TIFFA scan ultrasound report भी कहते हैं, जो कि आपको 18 टू 20 वीक के बिटवीन करनी पड़ती है, क्योंकि 18 वीक तक बेबी के जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं वो लगभग डेवलप हुए होते हैं और इसी इंटरनल ऑर्गन की डेवलपमेंट और ग्रोथ चेक करने के लिए डॉक्टर anomaly ultrasound करने की सलाह देते हैं और ये हर गर्भवती महिला को करनी ही पड़ती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसी ultrasound report है। तो चलिए जानते हैं कि यहाँ पर आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। सो क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिलते हैं इस ultrasound report थ्रू। सो इस वीडियो को आप एंड तक पूरा देखिए और एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो या फिर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब के रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको पता चलता है बेबी की पोजीशन क्या है। सो, जिस वीक में आप ultrasound करोगी ये एनोमली, तो उस वीक में आपकी बेबी की जो पोजीशन है वो यहाँ पर लिखी हुई रहेगी, जैसे सेफालिक है, ब्रीच है या ट्रांसफर है। आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे बेबी की जो पोजीशन थी वो सेफालिक थी। आ, साथ ही साथ वो लेफ्ट में है या राइट में है वो भी पता चलता है। दूसरा आपको पता चलता है प्लासेंटा की पोजीशन, ठीक है। इस वीक के दरमियान जो भी प्लासेंटा की पोजीशन है, जैसे पोस्टीरियर है, एंटीरियर है या फिर लो लाइन है, फंडल है, वो भी आपको पता चलता है, ठीक है। अम, फिर ये है ग्रेड टू मैच्योरिटी, ये प्लासेंटा की मैच्योरिटी होती है वो भी पता चलता है, ग्रेडिंग पता चलती है, ठीक है। इस पर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, मेरे चैनल पर अवेलेबल है, वो आप देख सकते हो। साथ ही साथ internal OS close, internal OS क्या होता है इस पर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है। और सर्विक्स लेंथ भी यहाँ पर लिखी हुई है, जिसे आप देख सकते हो 40 एम एम। जनरली प्रेग्नेंसी में जो सर्विक्स की लेंथ होती है वो थ्री सेंटीमीटर के नीचे नहीं चाहिए, 3 सेंटीमीटर के ऊपर चाहिए। उसके बाद आपको पता चलता है ए एफ आई यानी एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स, वो क्या है वो भी आपको पता चलता है। यहाँ पर आप देख रहे हो 14.1। सो नॉर्मली 5 सेंटीमीटर से लेकर 25 सेंटीमीटर के बिटवीन होना चाहिए। उसके बाद बेबी की फीटल कार्डियक एक्टिविटी मतलब फीटल हार्ट रेट आपको पता चलता है इस वीक के में कितना है। सो, यहाँ पर अब उसकी फीटल हार्ट रेट भी दी जाती है। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे देख रहे हो कुछ पैरामीटर्स है, जैसे BPD, HC, ABD, FL, ये बेबी के जो ऑर्गन्स है उसकी हड्डियां है, ठीक है, उसके मेजरमेंट होता है। चलिए देखते हैं वन बाय वन। पहले है BPD। BPD का मीनिंग होता है बाय पैराडल डायमीटर। यहाँ पर बेबी का जो हेड होता है उसका मेजरमेंट होता है।
एक ईयर से लेकर उसके दूसरे ईयर सामने से जो मेजरमेंट होता है वो। उसके बाद एच सी, एच सी मतलब हेड सरकमफरेंस, बेबी का जो सर की गोलाई है उसका माप होता है। उसके बाद ए बी डी सरकमफरेंस, बेबी की पेट की गोलाई, फिर बाद फीमरल लेंथ, बेबी की जो जांघ की हड्डी होती है उसका लेंथ, टिबियल लेंथ, बेबी की जो एंकल की हड्डी होती है, ठीक है, मतलब उसके नी से लेकर उसके एंकल तक उसका जो लेंथ होता है वो है humeral length H C H L, इसका मतलब है बेबी के जो कंधे से लेकर उसके कोहनी तक की लेंथ है। सो friends, ये वीक बाय वीक कितना होना चाहिए इसका भी मैंने मेरे चैनल पर अपलोड किया है, या फिर मैं चार्ट भी आपको दे दूंगी तो उससे आप चेक कर लेना। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं फीटल हार्ट रेट कितना है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो 20 वीक के हिसाब से यहाँ पर बेबी का जो कुछ ही ग्राम में होता है, और यहाँ पर प्लस माइनस का मतलब है 40, मतलब 40 ग्राम कम हो सकता है या फिर ज़्यादा हो सकता है। यहाँ पर उसके बाद जेस्टेशनल एज, ठीक है, वो दी गई है, तो जेस्टेशनल एज थी 19 वीक। उसके बाद ईडीटी मतलब एस्टिमेट ड्यू डेट भी लिखी हुई जाती है ultrasound के हिसाब से। उसके बाद कुछ और भी डिटेल्स होती है, जैसे कि मैंने कहा बेबी के जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं, जहाँ, जहाँ पर आप देख रहे हो हेड है, हेड के बारे में पूरी डिटेल आपको यहाँ पर लिखी हुई मिलेगी। जो नॉर्मल है तो नॉर्मल लिखा होगा, अगर कुछ एबनॉर्मल है तो एबनॉर्मल लिखा होगा। उसके बाद आप देख सकते हो स्पाइन के बारे में डिटेल में जानकारी दी गई है। सो, फिर उसके बाद नेक के बारे में, फेस के बारे में, ठीक है, फेस में उसका जो नोज है, माउथ है, ठीक है, अगर उसमें कोई फॉल्ट है वो भी यहाँ पर देखा जाता है। थोरैक्स, ठीक है, बेबी के जो चेस्ट के एरिया है उसमें जो लंग्स आते हैं, उसके कार्डियक मतलब हार्ट आता है, उसका डिटेल में यहाँ पर लिखा हुआ होता है एक्सप्लेनेशन। उसके बाद एब्डोमेन, ठीक है, सो एब्डोमेन में आ, के बारे में भी यहाँ पर पूरा डिटेल में लिखा हुआ होता है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर पूरा पढ़ सकते हो। उसके बाद है कब, यानी बेबी की जो किडनीज है, ब्लैडर है, ठीक है, उसमें भी यहाँ पर डिटेल में लिखा हुआ होता है। उसके बाद लिम्स मतलब बेबी के जो हाथ के फिंगर्स है, हैंड्स है, जो वो नॉर्मल है या नहीं है, इस वीक के हिसाब से वो भी लिखा हुआ आ, मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं नो कलर डॉपलर, क्योंकि अक्सर सवाल ये पूछे जाते हैं कि ultrasound थ्रू हमको baby gender पता कैसे चलता है, या फिर ultrasound में कहाँ लिखा होता है कि बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल। सो friends, मैं ये बता दूं कि ultrasound में क्लियरली आपको कहीं भी ये नहीं लिखा हो, हुआ होता है कि आपको बेबी बॉय होगा या बेबी गर्ल। ये ultrasound report थ्रू रिवील नहीं किया जाता, खास करके इंडिया में, क्योंकि ये इलीगल है और ऐसा करने से कड़ी से कड़ी सजा का प्रावधान है। तो आपको ultrasound report में ये लिखा हुआ नहीं दिखेगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर इम्प्रेशन दिया हुआ है, मतलब जो भी अभी ultrasound की है उसमें शॉर्ट में समरी होती है। बेबी जो नॉर्मल हो तो नॉर्मल लिखा जाता है, अगर कुछ एबनॉर्मलिटीज दिखते हैं इस ultrasound में तो वो भी वो यहाँ पर मेंशन कर देते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हो कि ये 19 वीक की है, सेफालिक प्रेजेंटेशन है और बेबी की जो ग्रोथ है वो नॉर्मल लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है, कुछ एबनॉर्मलिटी प्रेजेंट नहीं है ऐसा भी यहाँ पर लिखा हुआ है। और यहाँ पर एक एडवाइस भी दी है कि आप 24 वीक तक, 22 टू 24 वीक तक बेबी की जो हार्ट है, ठीक है, तो उसके लिए भी एक ultrasound कर सकते हो। आ, वो भी उन्होंने यहाँ पर एक एडवाइस दी है, क्योंकि कभी-कभी बेबी की जो हार्ट का क्लियर नहीं होता तो डॉक्टर ये भी एडवाइस देते हैं, जो कि मैंने नहीं की थी, पर आप चाहे तो वो कर सकते हो। तो उसके बाद में यहाँ पर कुछ कलर्स आप देख रहे हो, यहाँ पर इमेजेस है ultrasound की, जैसे कि किडनीज की, ह्यूमरस की, उसके रिब्स, ठीक है, बेबी की रिब्स है, बेबी की स्पाइन है, आ, फिर यहाँ पर कुछ आ, उसका स्पेस है, ठीक है, फेस में भी पूरा डिटेल में है। और उसके बाद प्लासेंटा की पोजीशन है, बेबी का हेड है, ठीक है, फंडस, फिर उसके लेग्स की भी इमेजेस ली जाती है, फुट की इमेजेस ली जाती है, हैंड्स की इमेजेस ली जाती है, स्पाइन की इमेजेस ली जाती है, उसके पूरे हार्ट की इमेजेस ली जाती है। आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर पूरी उसकी इमेजेस ली हुई है और इसी को एक्सप्लेन डॉक्टर करते हैं। इसका जो मेजरमेंट है इस वीक के हिसाब से, जैसे मैंने कहा कि मैंने 19 वीक में किया था, तो उस वीक के हिसाब से यहाँ पर कुछ measurements वो लेते हैं और वहाँ से वो डिसाइड करते हैं कि कुछ एबनॉर्मल बेबी में कुछ नॉर्मल है या एबनॉर्मलिटीज है। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ऐसी ultrasound होती है जो कि आपको ना 18 टू 90 सॉरी 20 वीक के बिटवीन करनी है। आप 20 वीक के ऊपर गए तो शायद ये आ, नहीं करे करना चाहिए, पर आपको 20 वीक से पहले करनी बहुत ज़रूरी है anomaly ultrasound report. I hope friends इस वीडियो थ्रू आप जान गए होंगे कि आपको इस एनोमली में आपको क्या-क्या पता चलता है। uh, और इससे रिलेटेड कोई भी आपको डाउट है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हो। और ऐसी informative वीडियोस के लिए मेरे चैनल snehamomlifestyle को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप और अपने बेबी का ख्याल रखें। And finally friends, thank you so much for watching.